रवि, मैं नहीं जानती, तुम मेरे कमरे में कूलर लगवाओ। ठीक है प्रिया, लेकिन अभी पैसे नहीं बच पा रहे हैं, समझो थोड़ा। तुम्हारे ऐसे बोलते बोलते बरसात आ जाएगी, फिर रख लेना कूलर अपने पास। वो दोनों ऐसे बात कर ही रहे होते हैं कि तभी प्रिया की सास उर्मिला आ जाती है। क्यों परेशान कर रही हो मेरे बेटे को? एक तो बेचारा दिन भर ऑफिस में थके रहता है और घर में आता है तो तुम्हारी फरमाइश कम ही नहीं होती। माँ जी, ये हम दोनों की आपस की बातें हैं, आप इसमें मत पड़िए। देख रहा है बेटा, तेरी बीवी मेरे से कैसे बात कर रही है। क्या अब मेरा तुझ पर कोई अधिकार नहीं रहा? नहीं, ऐसी बात नहीं है माँ, प्रिया अभी थोड़ी परेशान है, उसकी बात का बुरा मत मानना। ठीक है बेटा, तू कह रहा है तो इसकी बात को मैं हटा देती हूँ, और घर में कूलर लाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी छत वाला घर है, इतनी गर्मी नहीं लगती है। माँ जी, मैं मानती हूँ आपको गर्मी नहीं लगती होगी, लेकिन मुझे लग रही है और मुझे अपने कमरे में कूलर चाहिए। जब तुम्हारे पिता को ये मालूम था कि उनकी बेटी को इतनी गर्मी लगती है, उन्हें कूलर दहेज में भिजवा देना चाहिए था। माँ जी, शायद उम्र के साथ आपकी याददाश्त कमज़ोर हो गई हो। मैं आपको याद दिला देती हूँ, मेरे पापा ने कूलर के लिए पैसे भेजे थे, लेकिन उन पैसों से आप अपने लिए सोने की चेन बनवा लाई। याद आया कुछ? हाँ तो ठीक है, कौन सा मरने के बाद मैं सारी चीजें ऊपर ले जाऊंगी। मेरा जो कुछ भी है वो तेरा ही तो है। आप दोनों शांत हो जाओ। एक तो आदमी वैसे भी परेशान रहता है, घर में आओ तो आप दोनों के झगड़े अलग। मुझे अकेला छोड़ दीजिए और आप दोनों यहाँ से बाहर जाइए प्लीज। उर्मिला बाहर गार्डन में सैर करने गई हुई थी और प्रिया अपनी दोस्त मीनू से कॉल पर बात कर रही थी। हेलो, क्या हो रहा है मीनू? कुछ नहीं, बस बेड में लेटी थी यार। तुझे सच बताऊं, मेरी सास ना बहुत अच्छी है। मतलब भगवान हर किसी को ऐसी सास दे। तुझे पता है, मैंने बस एक दिन ऐसे ही कह दिया कि कितनी गर्मी हो रही है और उन्होंने अगले ही दिन मेरे कमरे में एसी लगवा दिया। वाह यार, किस्मत है तेरी। एक तेरी सास है और एक मेरी सास जो अपने घर में कूलर भी नहीं लगवा रही है। और मेरे पापा ने जो पैसे दिए थे दहेज में, उससे अपना सोना जेवर बना डाली। इतनी गर्मी में मैं इस सड़े हुए टेबल फैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। उर्मिला प्रिया की सारी बातें छुप कर सुन रही होती है। अच्छा, तो ये पीठ पीछे मेरी बुराई करती रहती है, इसे तो मैं बताती हूँ कि गर्मी होती क्या है।
रात को जब प्रिया सो रही थी, उर्मिला चुपके से प्रिया के कमरे का टेबल फैन चुरा लेती है और उसका पीछे से वायर काट देती है, जिससे वो खराब हो जाता है और वापस वहीं रख देती है। अरे यार, इतनी गर्मी क्यों लग रही है? लाइट चली गई क्या? अब मजा आएगा। मैं चली, मैं चली, मैं चली अपने कमरे की गली। उर्मिला अपने कमरे में चली जाती है। अब इस फैन को क्या हो गया? मम्मी जी, आपके कमरे में आकर सो जाती हूँ मैं। मम्मी जी के कमरे में जाकर सो जाती हूँ। प्रिया अपना तकिया लेकर उर्मिला के कमरे में जाती है। वो देखती है कि उर्मिला फैन बंद करके सो रही है। मम्मी जी, मम्मी जी, अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपके कमरे में सो जाऊं। वो मेरे कमरे में पंखा बिगड़ गया है शायद। बहू, मेरी तबीयत खराब लग रही है, इसलिए पंखा बंद की हूँ। तुम अपने ही कमरे में सो जाओ बेटा। प्रिया अपने कमरे में चली जाती है। अब तो हद ही हो गई। अब या तो इस घर में कूलर आएगा या तो मैं यहाँ से चली जाऊंगी। आने दो कल रवि को। रवि सुबह नाइट शिफ्ट करके घर आता है और आते ही प्रिया बवाल शुरू कर देती है। रवि, देखो हमारे कमरे का पंखा भी खराब हो गया है। मैं नहीं जानती, मेरे लिए तुम कूलर खरीदो बस। प्रिया, थोड़ा तो शर्म कर, बेचारा नाइट शिफ्ट करके आया है, उसे सुख चैन से सांस तो लेने दे। उसे पानी पूछने की वजह से तुम कूलर कूलर करना चालू कर दी। रवि, तुम मुझे बताओ, इस महीने हमारे घर कूलर आएगा कि नहीं? प्रिया, इस महीने तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैं अपने दोस्तों से कुछ पैसे उधार ले रखा था, इस महीने उनको देना भी है। तो फिर ठीक है, मैं इस घर से जा रही हूँ और मुझे तभी ढूंढना जब इस घर में कूलर आएगा। प्रिया अपना सामान लेकर गुस्से से बाहर चली जाती है और चलते चलते बहुत दूर पहुंच गई। अरे, मैंने ये क्या किया? गुस्से में इतनी दूर तो आ गई, लेकिन अब मैं रास्ता भूल गई हूँ। अब मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं? प्रिया आगे जाती है, तभी उसकी नज़र एक गाय के ऊपर पड़ी। उसके पैर में कांटा चुभ गया था, जिससे वो ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। इसे कितना दर्द हो रहा होगा, लेकिन कोई इसकी मदद क्यों नहीं कर रहा? प्रिया उस गाय के पास जाती है। पहले प्रिया उसके ऊपर धीरे धीरे हाथ फेरती है, उसके बाद उसके पैर से वो कांटा निकालती है, लेकिन उसके पैर से खून बहने लगता है। प्रिया ने अपनी चुन्नी फाड़कर उसके पैर में बांध दी, जिससे खून बहना बंद हो गया। अब धीरे धीरे तुम्हारा पैर ठीक हो जाएगा।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, तुम बहुत नेक दिल की हो प्रिया। ये गाय बोल सकती है? कौन हो तुम? उसके इतना कहते ही वो गाय एक सुंदर सी परी का रूप ले लेती है। मैं परीलोक की गीतांजलि हूँ। मैं बहुत ही निर्दय थी, लोगों से बहुत ही बदतमीजी किया करती थी, इसलिए मुझे धरती लोक में आकर गाय की तरह जीवन बिताने का श्राप मिला था। जब तक कोई नेकदिल इंसान मेरी मदद नहीं करेगा, मैं इस श्राप से मुक्त नहीं हो सकती थी। प्रिया, तुमने मुझे इस श्राप से मुक्त करवाया है, इसलिए मैं तुम्हें ये कूलर देती हूँ। इसकी कोई ज़रूरत नहीं परी, हम कूलर खरीद लेंगे, बस आप अपना ध्यान रखिएगा। ये कोई मामूली कूलर नहीं है, ये तुम्हारी हर तरह से सहायता करेगा। इतना कहकर परी वहां से गायब हो जाती है और प्रिया को अपने घर का रास्ता तो मालूम नहीं था, इसलिए वो उस कूलर से कहती है, कूलर, कूलर मुझे मेरे घर पहुंचा दो। पलक झपकते ही प्रिया अपने घर पहुंच जाती है। वो कूलर को अंदर लेकर जाती है और देखती है कि घर में सब उसे लेकर परेशान है। प्रिया, कहाँ चली गई थी तुम? तुम्हें अंदाजा भी है हम कितना परेशान थे। ऊपर जाके देखो, रवि बीमार पड़ गया है और तुम्हारे हाथ में ये क्या चीज़ है? माँ जी, ये एक jadui कूलर है जो हमारी सारी इच्छा पूरी करेगा। आप मेरे साथ आइए। प्रिया उर्मिला को लेकर अपने कमरे में जाती है, जहां रवि बीमार लेटा हुआ था। प्रिया को देखकर रवि बहुत खुश हो जाता है।
प्रिया, तुम कहाँ चली गई थी? तुम्हें पता भी है हम दोनों के ऊपर क्या बीत रही थी? इतनी छोटी सी बात को लेकर कोई घर छोड़ता है क्या? तुम सच में बहुत मतलबी हो, सिर्फ अपने बारे में सोचती हो।
आप दोनों मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरा आप दोनों का दिल दुखाने का कोई इरादा नहीं था। बस मैं अपनी बात रख रही थी जिसे आप मान नहीं रहे थे।
अच्छा प्रिया, इसी महीने हम कूलर खरीदेंगे और मैं अपने दोस्तों को अगले महीने पैसे दे दूंगा।
उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ये देखिए मेरे पास एक jadui कूलर है।
क्या jadui कूलर? ये पॉसिबल नहीं है प्रिया, ज़रूर तुम्हें किसी ने बेवकूफ़ बना दिया है।
मुझे पता था आप दोनों मेरी बात पर यकीन नहीं करोगे। मैं आपको कुछ दिखाती हूँ। आपकी तबीयत खराब है ना? कूलर, रवि की तबीयत बिल्कुल ठीक कर दो। कूलर से एक रोशनी निकली है जो रवि से सीधा लगती है और कुछ ही सेकंड में वो बिल्कुल ठीक हो जाता है।
अब मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। सच में ये तो jadui कूलर है प्रिया। अब इसकी मदद से हम गरीब लोगों का छोटा मोटा धंधा शुरू करवाएंगे, जिससे हर दिन उनके घर में चूल्हा जल सके
और उनके बच्चे भी स्कूल जा सके। प्रिया और रवि उस jadui कूलर की मदद से गरीब लोगों का नया धंधा शुरू करवाते हैं, जिससे वो सभी एक इज्जत की जिंदगी जीते हैं और उनके बच्चे स्कूल में जाकर अच्छी शिक्षा लेते हैं। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर हम लोगों की मदद करने के लायक हैं तो हमें ज़रूर करनी चाहिए, जिससे उनकी भी ज़िंदगी संवर सके।
खेत में गरीब बहू अनामिका और उसकी सास शारदा दोनों मिलकर खेत में काम कर रही थी।
सासू माँ, अंधेरा हो चुका है, पानी की छोटी सी धारा ही बह रही है। हाथ मुंह धोकर चलिए, हम अब चलते हैं।
ठीक है बहू, चलो घर चलते हैं।
इतना कहकर saas bahu दोनों खेत से निकलकर खेत के किनारे आ जाती है और वहीं पानी के झरने के पास जाकर वो दोनों अपना हाथ पैर धोने लगती है। तभी अनामिका को एक पुराना लकड़ी का बक्सा पानी में तैरते हुए नजर आता है। वो तैरते हुए पास आ रहा था, देखकर आश्चर्य होकर कहती है,
माँ जी, एक बार वहां देखिए।
जब अनामिका ने इस तरह से कहा, फिर शारदा देखने लगती है। पानी में तैरता हुआ एक लकड़ी का बक्सा दिखता है। शारदा देखकर बहुत आश्चर्य हो जाती है। अनामिका को भी कुछ समझ में नहीं आता है। वो दोनों बक्से को बस देखी जा रही थी। थोड़ी देर बाद वो बक्सा तैरते हुए अनामिका के पास आकर रुक जाता है। शारदा भी आश्चर्य होती है।
ये क्या है बहू, लकड़ी का बक्सा नदी में बह रहा है, आगे भी नहीं गया, तुम्हारे पास आकर ये रुक गया। इस डिब्बे में है क्या?
अनामिका शारदा उसे उठा के नदी किनारे ले आती है। अनामिका बक्से को खोल कर देखती है। उसके अंदर चमचमाती हुई सोने की मां लक्ष्मी की मूर्ति थी। saas bahu एक दूसरे का चेहरा देखने लगती है।
माँ जी, अब क्या करना है?
इसे घर ले जाकर हम पूजा करेंगे।
हम रहते हैं मिट्टी के घर में, वहां हम इस चमचमाती सोने की मूर्ति की पूजा करेंगे।
हमारे उस मिट्टी के घर में छोटा सा पूजा का कमरा भी तो है।
वो नहीं भूली माँ जी, पर वहां पर रख के हम माँ लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे। आप यही कह रही हैं क्या?
हाँ, एक माँ लक्ष्मी की फोटो है और दूसरी महालक्ष्मी की मूर्ति होगी, दोनों की हम पूजा करेंगे। चलो अब घर चलते हैं।
इस तरह की चर्चा करने के बाद saas bahu दोनों महालक्ष्मी की मूर्ति लेकर saas bahu घर की तरफ जाने लगती है। चारों तरफ अंधेरा था, बिजली चली गई थी। प्रसाद अपनी मिट्टी के घर में लैंप जलाए हुए थे। उस लैंप की पत्ती में प्रसाद एक बिस्तर बिछाकर वहां पर अपने पोते पोती को बैठाकर उनसे बातचीत कर रहे थे। उसी बीच saas bahu मां लक्ष्मी की मूर्ति को लेकर घर में प्रवेश करती है। वैसे ही करंट भी आ जाती है। उस बिजली की लाइट से मानो पूरा घर जगमगा उठता है।
देखा, अब तक हमारा घर अंधेरा था, जैसे माँ लक्ष्मी घर में आई, घर तक जगमगा उठा।
अनामिका भी पूरे भक्ति के साथ मां लक्ष्मी की मूर्ति को ले जाकर अपने घर के पूजा के कमरे में, जहां मां लक्ष्मी की तस्वीर थी, उसी के पास ले जाकर रख देती है। उसके बाद उसने सभी के लिए लकड़ी के चूल्हे पर खाना पकाया।
सभी ने खाया। उसके बाद अच्छे से सो गया। फिर उसके अगले दिन गरीब बहुरानी अनामिका अपने पूजा के कमरे में, जहां पहले से ही मां लक्ष्मी की तस्वीर थी, वहीं पर उसने मूर्ति भी रखी थी। वहीं पर कपूर जलाकर मां लक्ष्मी की आरती करती है। पति रमेश, सासू माँ शारदा, ससुर जी प्रसाद, बच्चे हरीश और भाव्या सभी लोग हाथ जोड़ के मां लक्ष्मी को प्रणाम करते हैं, क्योंकि अनामिका ने मां लक्ष्मी की आरती की थी, इसलिए सभी लोग एक एक करके आके आरती लेने लगते हैं। यह देखकर शारदा खुश होकर कहती है,
माँ लक्ष्मी, पता नहीं मेरी बहू ने क्या पुण्य किया था जिस वजह से आप हमारे घर आए। आज से आप हमारी सारी समस्याओं को कम कर दीजिए और इस गरीब बहू रानी पर थोड़ा कृपा कीजिए।
माँ लक्ष्मी आप सभी को आशीर्वाद करें।
इसी तरह प्रार्थना करती है। दिन निकाल रहे थे। फिर गर्मियों का मौसम आता है। गर्मी बहुत तेज होती है। उनके घर से कुछ दूर पर एक पेड़ था। उसी पेड़ के नीचे हरीश भाव्या खेला करते थे। इधर saas bahu बहुत परेशान थी। दोनों बाहर एक खटिया पर बैठकर दुख की चर्चा कर रही थी।
अगर उन्हें या पिताजी से कहूं तो दोनों को कुछ फर्क ही नहीं पड़ता, हमें ही कुछ करना होगा।
सूरज की इतनी गर्मी जिससे रेलवे की पटरी भी पिघल जा रही है, आए दिन खबर आ रही है, और यहाँ तो हमारी बस छोटी सी कुटिया, तुम ही बताओ।
ये तो सूखी घास का घर है, एक छोटी सी चिंगारी से भी घर में आग लग सकती है।
तो फिर क्या करें?
हम इन घासों को किसी चीज से ढक सकते हैं।
ठीक है, फिर कल ही हम मजदूरों को बुलाते हैं।
वो बात कर ही रही थी कि तभी तक में उनकी कुटिया में आग लग जाती है। पूरा घर जलने लगता है। अनामिका शारदा दोनों ही डर जाती है। दोनों सामान लाकर उसके ऊपर डालने लगती हैं। घर जलने लगता है। अनामिका रोती है। तभी उसे अचानक से घर के अंदर मां लक्ष्मी की मूर्ति की याद आती है। अनामिका हिम्मत करते हुए भाग के अंदर जाती है और मूर्ति को लेकर आग के अंदर से बाहर निकल आती है। saas bahu बच्चे खड़े खड़े बस घर को जलते हुए देखते रह गए। saas bahu बच्चे सभी लोग रो रहे थे। अंधेरा होने के बाद प्रसाद और रमेश मजदूरी का काम करके घर लौटते हैं तो पूरी कहानी उन्हें बताई जाती है। उस दिन उनका पूरा घर जल जाता है, बस चार दीवारें बच जाती हैं। यह देखकर सब परेशान होते हैं और फिर उन्हीं दीवारों के बीच खटिया लगा के सो जाते हैं। बीच रात में अनामिका मां लक्ष्मी की मूर्ति को जकड़ के अपने हाथों में परेशान होकर कहने लगती है,
देख लिया माँ, इस गरीब बहू के घर की हालत क्या होगी। अब मैं आपको कहाँ रखूंगी, कहाँ पूजा करूंगी, बताइए माँ, मैं क्या करूं?
अनामिका दुखी होकर कह रही थी। तभी अचानक से मां लक्ष्मी की मूर्ति वहां से अंतर्ध्यान हो जाती है। अनामिका चारों दिशाओं में देखने लगती है। अनामिका के सामने मां लक्ष्मी खुद प्रकट हो जाती है। उन्हें देखकर खुशी खुशी अनामिका हाथ जोड़कर प्रणाम करती है।
अनामिका, अपने घास के घर के लिए तुम दुखी मत हो। तुम्हारी माँ तुम्हारे पास है ना? बेटी को जब भी कभी कोई तकलीफ हो तो क्या माँ चुपचाप रह सकती है? बताओ।
ऐसा कहते ही देवी लक्ष्मी के हाथ से घास निकल के अनामिका के सामने गिरने लगती है और देखते ही देखते ढेर बन जाता है।
देखो अनामिका, इस घास से फिर से तुम घर बना सकती हो। गर्मियों में तुम्हें ठंडक महसूस होगा, सर्दियों में बरसात में गर्म रहेगा। गर्मी, ओले, पत्थर सभी से सुरक्षित रहेगा। चाहे कितना भी तूफान आ जाए, कुछ नहीं होगा तुम्हें।
इतना कहकर मां लक्ष्मी वहां से अंतर्धान हो जाती है और मूर्ति के रूप में अनामिका के हाथों में फिर से आ जाती है। अनामिका इससे बहुत खुश होती है। देवी लक्ष्मी के दिए हुए घास से वो फिर से घर बनाना शुरू कर देती है। जैसा मां लक्ष्मी ने कहा था, गर्मियों में घर ठंडा रहता था और बाकी मौसम में गर्म रहता था, इसीलिए हर किसी को वो बहुत पसंद आया। बहू की jadui घास का घर देखकर श्राद्धा प्रसाद बहुत खुश होते हैं, बच्चे भी आनंदित होते हैं। तब से अनामिका मां लक्ष्मी के दिए हुए jadui घास के घर में रहने लगती है और एक खुशहाल जिंदगी जीने लगती है।
मैंने कह दिया ना, मैं उस लड़की से शादी नहीं करूंगा पापा। आपको दिखाई नहीं देता कि मैं किसी और लड़की से प्यार करता हूं।
विनोद बिल्कुल ठीक कह रहा है। जब मेरा बेटा किसी और से प्यार करता है तो वह उसी से शादी करेगा।
तुम दोनों मां बेटे का दिमाग खराब हो चुका है, तुम दोनों पागल हो चुके हो। शंकर मेरे बचपन का दोस्त है और हमने बचपन में ही भावना और विनोद का रिश्ता तय कर दिया था। विनोद की शादी होगी तो सिर्फ और सिर्फ भावना से होगी, वरना किसी से नहीं होगी। और यह मेरा आखिरी फैसला है।
भावना रंग रूप में तो अच्छी थी, पर विनोद किसी और लड़की को पसंद करता था। राम प्रसाद भावना को बहुत पसंद करता था और वो भावना को ही अपने घर की बहू बनाना चाहता था। राम प्रसाद के आगे घर में किसी की भी नहीं चलती थी, जिसके चलते मजबूरन विनोद को भावना से शादी करनी पड़ती है।
मां, मैं जा रहा हूं, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है।
सुनिए जी, आप आज फिर बिना नाश्ता किए जा रहे हैं। मैंने आज नाश्ते में आपके मनपसंद आलू के पराठे बनाए हैं।
तेरे हाथ का नाश्ता करने से तो अच्छा है कि मैं पूरा दिन भूखे ही रह जाऊं। सुबह सुबह तेरा मनहूस चेहरा देख लिया, अब तो मेरा सारा दिन खराब हो जाएगा। आज मेरी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, अगर मीटिंग में कुछ भी हुआ ना तो मेरे हाथों बचेगी नहीं, समझ में आया तुझे?
मैं आपकी पत्नी हूँ, आपकी अर्धांगिनी हूँ। मैंने आपके साथ सात फेरे लिए हैं। आप मेरे बारे में ऐसा कैसे सोच सकते हैं? मैं इतने दिनों से देख रही हूँ, जब से हमारी शादी हुई है तब से आप मुझसे ऐसा ही बर्ताव कर रहे हैं। आप इस शादी से खुश नहीं हैं क्या?
नहीं हूं मैं इस शादी से खुश, लेकिन पापा के चक्कर में मुझे तुझसे शादी करनी पड़ी। मैंने शादी तो कर ली है, लेकिन मैं तुझे कभी भी अपनी पत्नी का दर्जा नहीं दूंगा, समझी ना?
इतना कहकर विनोद भावना को धक्का मारकर वहां से चला जाता है। भावना अपने कमरे में जाकर अपने पति की बातों को सोच सोच कर रोने लगती है।
देखो तो जरा, ये महारानी यहाँ बैठी है और मैं इसे पूरे घर में ढूंढ रही हूँ। घर में इतने सारे काम पड़े हैं और तू यहाँ बैठकर आराम फरमा रही है। ये सारे काम कौन करेगा? तेरा बाप।
घर के कामों के लिए तो नौकर है ना, इसलिए मैं यहाँ अपने कमरे में आ गई।
सारे नौकरों को काम से निकाल दिया है, अब इस घर के सारे काम की जिम्मेदारी तेरे ऊपर है। अब जल्दी से घर के सारे काम काज कर, समझी? भूल मत, भले ही तू इस घर में बहू बनकर आई है, लेकिन इस घर में तेरी औकात सिर्फ एक नौकर जितनी है, समझी?
भावना को अपनी सास की बातें किसी तीर की तरह चुभती है, लेकिन वो जानती थी कि अब जो है यही है, इसलिए वो बिना कुछ बोले घर के सारे कामकाज करती है और बहू होने के सारे फर्ज निभाती है। लेकिन चाह कर भी भावना अपनी सास और पति के दिल में अपने लिए जगह नहीं बना पाती। ऐसे ही समय बीतता रहता है और अब धीरे धीरे।